तीन दिन से मैं डिवेट पे हूं कि तमाश्या लगा हुए डिवेट के अंदर तमाश्या पॉलिटिशनों का क्या कहा जा रहा है आप हैरान होंगे सुनके सीनियर प्रवक्ता कॉंगर्स के नरंदर मोदी जी तो रोते हुए रास्टपती जी को पास चलेगे कि मैं सीफ नहीं यह कहा गया बड़े गंदे और बदे लफ्जों पर बड़े अच्छे चैनल नामी चैनलों के उपर यह तमाश भी नहीं हुई और एंकर उसकी तमाश भी नहीं देख रहे हैं उनकी जो भी PCRTP जो भी बढ़ रही है वो तमाश भी नहीं कर रहे हैं बाते बड़ी इस पार्टी में इतने साल गुजा रही हैं तरदार बेंसिंग के काफले में में भी था वो चले गए मैं बच गया वह दुनियासे चले बंबो से मैं बच गया जो भी स्टेटमेंट आ रहे हैं इनकी रिकॉर्डिंग रखना इनकी रिकॉर्डिंग इदर उदर मत करना एक सबान के साथ चाल रहे हैं यह पाकिस्टा सब्सक्रि का। निमार को दिया को छतुम कर दिया जिसने बदरी नत्ताराना रस्ते में सिक्ष समाज लोग उसको गाली देते हैं उसको कुछ नहीं दिया उसकी जीवन को खत्रा और बड़े-बड़े लोग देश बड़्नेस्टर जैसे लोग कहते हैंket मुदी अधे उनका क्या अभरा उसके आद्मी के सामने ये क्या अधिया उन्हें कि ये प्रैस के अदर तमाज भी नहीं हो रही अरे नर्दर मुदी जी का काफला वहार का उर्फ जहां 10 किलोमेटर पाकिस्तान ज्द किलोमेटर आयएश हिस उस रेंज में हैं जहां उंकि फारिंग का अफर हो सकता है जहां ड्रोन से हमला हो सकता है और उस ब्रिज पे गाड़ी को खड़ा कर दिया गया उस ब्रिज पे नीचे कहीं जोड़ता जाओं क्योंकि आज हमने दो स्तर पर चर्चा की पहली क्या हत्या मतलब पहले जो पॉलिटिकल ड्रामा है क्या जो पर रोक कर मारने की बात 31 दिसंबर 2017 में पुना में कहीं गई एक साल पहली वीडियो बना आपके जुड़ने के पहले मैंने दिखाया एक साल पहले था कि ब्रीज पर ही रोकेंगे अरे यह प्लैनिंग पहले से होती है जणाब अभी पन्नु खालस्तानी बदमाश कुते पो मारतों में इतने डालर दूगा अरे खुलके वीडियो आपके सामने घौके और मैरे साथ कई बर हमने सफर किया कभी पुलिस का कääफले में कभी को गाली रुपी आपने देखक भी नहीं हम आम आदमी और मोदी जी बुपर खड़े होते हैं का अगर उड़ जाती मेरी ब पुराने पंजाब थे बाहर इनको हाथ जोड़के कहरे ना चाहता हुआ थड़कों पे आ जाओ मैदाने जंग में आ जाओ और यह पंजाब के अंदर जो छोटी गंदी राजनिती करने वाले और जो कहते सदा राज करेंगे पहले भी अतंकवाद क्यों आया था बिंडरावा वह सरकारण की क्या अब भी यही होता अगर दूपन हो डूस्तान में हो जाते फशाद हो जाते किसानन साराव को पढ़ जाता इपि सोच गंदी राजनिती ने यहीप कंदी सोई थी इनकी जा यह तो है कि कि नरंदर मोदी जी को रेली में जाने नहीं दिया रोख दिया अब वोट हमें लिगा वोट की राजनिती में या चुछक्या की राजनिती ने की है कि अबर्थान के इन सब्सक्राइब करता नदेनल को ने ये पप्लिशिटी स्टेंट है कभी किसको बैज दो सब्सक्राइब करता हूं नहीं को पूरिकर पंजाब्सक्राइब का नानिक देव जी के छुब दिन के ऊपर छमा मांग ली कि मुझे छमा करना अगर आपको ये मेरी मेरी मांग अच्छी नहीं लगी तो जब भी आपको अच्छी तसली हो जाए मैं दे दूँगा मैं इसको छमा करके माफी मांगता हूं आप छोड़ने को त्यार नहीं आपके अ करना चाहता है वाई हिंदू हिंदू सिख नौ मास का रिष्टा आप चैनल इतने सालों से चलाते हैं आपने कभी किसानों का अपमान नी किया आपने हमारा सिख समाज के लिए हमेशा इज़त की पर मुझे एक चीज़ बताओ कि हिंदू ने पंजाब में कितने लोगों को म अपरा बता दीजिए मुझे शत्ती हदार से उन्नी हदार हिंदू बाईयों का कटल याम कर दिया क्या अतनकवास के दुरान उन्नी हदार फिर भी हिंदू समाज ने कहा हमारा खून मास का रिष्टा है नौ मास का रिष्टा है किसी ने गल्ती कियोगी आप तो हमारे को शहीद करांगे वह फिर भी हाथ जोड़ता है आप रोज एक ही बात हम खालस्तान बनाएंगे तुमारी यह अची की तैसी बनाएंगे लाल किला में तरंगे जंडे का आप मान करेंगे मोदी बरदास करता है आप शिदू बाडर के ओपर क्या कहते हैं क्या कहते हैं पहले सब्सक्राइब करने जा रहा हे पूरी दुनिया में ने जिने सफर कर लिया है पूरी दुनिया में पाकिस्तान में सफर कर लिया, पाकिस्तान से इज़त की तरह जिंदा वापस आए, सौधी अरब, डुबई, जहां खत्रा था, कहीं रुकावट नहीं, कहीं गाड़ी नहीं रोकी गई, हमारी इज़त को दाग लगा दिया, पेले इन्होंने दाग लगाय अब हमारी पगडी पे दाग लगा दिया, नरिंदर मोदी को मारने की शाज़त करके, अब इनको तकलीव होगी, मैं बूलता हूँ, मैं चैलेंज करता हूँ, आपके चैलेंज में बैस करता हूँ, आए, इनको आए गंटा देरी जीए, मुझे आदा गंटा, इनके सारों के चैने बारू, अरे, यह सिख कौम को बजराम कर रहे हैं, यह हिंदोस्तान के परधान मंतरी को खतुम करना चाहते हैं, तो रजीव गांधी जिंदा होते हैं, और है आप इस चीज को, आई वी के चीफ कौन थे जो चुरक्षा का फैसला कर नरैनन, नरैनन ने चंदर शेखर को नहीं कहा, शुरक्षा मत हटाएं, वही नरैनन, सोनिया गंधी के कहने पे, क्या हुआ, मनमोन सिंग जी का दोत साल, शुरक्षा सला कर रहा, वा, जो आजीत दोबाल का आज पद है, दर्शकों, उस पद पर नाराइन को बिठाया गया, इसका मतलब जो बाते हो, कोई परचार नहीं है, हमारे सिंग कौम के निताओं की नहीं के जो इनके धर्म के ठेकेदार है, कि हमारा हिंसिक्त को नाता लौब माथ का है, जो मैंने अपनी जिंदगी में अन्वव किया है, हमें बडिया निजन्द लोगों को जो जहर पेलाया जाता है, इंद्धू, हि हिंदू हिंदू नरंदर मोदी जी हिंदू यह हिंदू वाज लाना चाहते अरे यार इन से मेरे साथ सवाल पूछे हम दो पर संट तो दर्शन जी हम दो पर संट पर मैं नहीं कहता है दो पर संट मैं कहता हूं मैं हिंदूस्तानी हूं मैं भारती हूं मुझे फक्र है बारती ह हमें तैविमिन हिं फिर भी आधान क्या देता है मैं फिर भी हमें हिंदोस्तान का राश्ट्रापति है हमें हो मेडैंइख सब्सक्राइब जगजी सिंगर अर्वाला हमें Lawrence अर्जन बहुत हर जरॉन है हमें हमें Ale Ninja सिंह अर्मी चीफ हमें देते है नेवी चीफ ब्राड ह लुखार का पहला डिफेंज मिनिस्टरं तरैसे बत दू परसन्ड को पूरा हिंदोस्तान देता है पर हमारे प्राव्षी अंदर जो नफरण आ ही ला जे चूप पन्नु जाथ के पंजाब इसलिए भी क्योंकि अगर पंजाब में हत्ता होती है तो फिर तो जो लड़ाई होगी वह हिंदू हिंदू हमारी है उनको मारा जाएगा पंजाब में भी और पंजाब के बाहर खास करके चोड़ा सी की जो याद आप दिला रहे इंदिरा जी के आत्या के बाद जो पुरे देश्वर में हुआ था वही होगा तो इन दोनों को लड़ाने चाहने वाली शक्ति ही यह करवा रही है इसमें कोई दोराएं नही मोदी जी को भगा दिया हिंदू समाज पूरा हिंदू समाज लेके पंजाब पे कब्जा करना चाहिए घटिया बाचा का प्रजोग करते मैं बेले इज़त करता था उनकी अकाल तकत साब के जथेदार आज आज उनकी वीडियो मेरे पास आज अभी कहा कि हमारे कौम के खला नहीं है आप जिम्मेदार लोग आप दर्म के सब कुछ और आपी रस्ता गलत करतेंगे मैं फिर के तो कुछ चैलिज करता हूं हिंदू सिक्की कोई लडाई नहीं पाल लडाई के लिए खत्म करने के लिए जो समाज के लीडर होते वो सामने तो आए मेरे अलावा एक भी सर दिल्ली राजिस्तान जहां हम रहते हैं और हमें हमारी पगड़ी को संवान दिया जाता है इस अधिवसेंगे मोदे करने करने को हमने ऐसा कर दिय गी overlap के सिक्ष समाज के लोग मेरे भाई याद रखें ये लोग हमारे लिए खत्रे की घंटी है हिंदू और या सिखो हर पंजाबी के लिए खत्रे की घंटी है सड़कों पे आजाओ मेरी तरह इनका विरोध करो खालस्तानिया को विरोध करो ये पन्नू बैठा हुआ पाकिस्तान चाहिना का जंट खालस्तानी इसका विरोध करो अरे चुराशी के दंगे के हुए क्या पंजाब के बाहर का सिक्ष जिम्मेदार था वो सुबारूटी कमाने के लिए निकलता बच्चों के लिए परवार के लिए पतनी के लिए पितार के लिए रूटी कमाके आता उसको जा मैंनों ने मारा था उन्होंने ये निस ऊचा हम इंद्रा गांधी को मारने हमारे मारने के बार आम सिख्षों का पूछा कर पर शोगेर सिंग और दूसरा अतंकबादी जो भी था उतको कल दरबार साम में उनका दिन माया गया क्या उन सिख लोगों का जो दंगों में शहीद हुए जो दंगों में टैरों से जला कि उनको किसी ने पूछा यही मैं हिंदुस्तान के अपने उन पंजाबी लोगों को मैं हाथ जोड़ के कहना चाहूंगा औरे इन से बच जाओ इनका मक्सब कुर्ची सता पंजाब की तरह छती हदा पर बेगुनाहों का खून का क्लंक इनके दाश माथे पर लगा अरे इनकी बातों में माता हो जब भी को ऐसी हरकत करें सबसे पहले पंजाब का बाहर का सिक्ष मेरी तरह निकले हम इनके खलाफ हैं हमारा इनसे को तलिक नहीं अगर नहीं कहेंगे तो कभी ऐसा हाथ सा ऐसी गलतियों से हो गया तो याद रखना मैं मैं किसी को दंकीनी देरा हाथ चोड़के करहां मैं दंगों से बचाऊं दंगों से बचाऊं शार्दा में मैंने देखा है अपनी आखों से आग जलते हुए इन बदमाचों की गंडी राजनिती करते हुए कहीं हम फिर ना इनकी लोग इज़त देते हैं आज देखो पूरी साफ हिंदोस्तान के दोड़ों डिपार्टमेंट हर जगह पे इज़त मान सदकार उसके बाद हम रोज डंकी देते हम मोदी को मार देंगे पहले इंद्रा कांदी को मारा हम खालच्तान बढ़ाएंगे तुम्हारी यासी की तैसी ब करते वो चुप रहता है आप उनको के मारने की साज़त करते हैं मुझे एक चीज़ बताएं अगर नरिंदर मोदी जी के काफला आ जाता गोली चला देते क्या होता बताईए जलिया बाग बन गया मिलकुल अगर लाद किला में गोलियां चल जाती तंगे जंडे का अप मान साथ बोले तो बोले कौन जिमेदार लोगी महवाने में लग जाएं कहते हैं ना कभी परदीब जी का गाना कहनी आएक बात यही इस देश के पहरे दारों से संबल के रहना अपने कर्मे छुपे हुए गरदारों से यह हो रहा आज देश के अंदर दुश्वनों को सितम का has поч लिए और हमारी 30-200 को खते हैं पाकिस्तान को अपनी कमढ़री दिखा दी हमें पाकिस्तान में को बात होगी याद राटना उन लोगों को कहquinho दृद नचाता हूं हमारे लिए सब के लिए खत्रे की घंटी होगी और खास तोस में अपने कंगर्सी भाईयों को जो पंजाब से बार है जो मेरे पुराणे मित्तर दोस्त है इसका परचार करें अगर नरिंदर मोटी को कहीं पंजाब की धरती पे कुछ हो जाता अगर पंजाब की धर्टी पे कुछ हो गया याद रखना मेरे भाईयों ना सोनिय गांधी बचा पाएगी मुझे आपको ना राहुल गांधी ना प्रिंका गांधी जब चले जाएंगे बार कहीं इनको कुछ नी है सब कवर में है शुरक्षा में मेरी तरह कुछ नी होगा याद रख लेना इनको अकल दीजिये अरे ऐसा कर्म ना करें हमारी जिंदगियों के साथ खेलवार न करें जिस तरीके से कर जाई है हिंदोस्तान की सरकार की अर्बों के कर जाई है आई नरंदर मोदी जी वहां कुछ लेने नहीं आए थे देने आए थे गुरु माराज की किरपा से मैं आपका कर्ज जो डाक्टर मनमोन सिंग नहीं माफ कर सके कोई और नहीं माफ कर सका आज आपका मैं कर्ज मैं गुरु हमाराज के चरणों में सर जुका करके मैं उसको वाव करने आया हूँ माव करने वाला कौन है उसकी कृरपा से आपके आपके अन्दर एक ही चीजह जो मैं अब ही वीडियो देखता हूँ दोचने रहें हुन्दू का हमारा मुकाबला क्या किस हिंदू ने हमें गाली दी किस हिंदू बाई ने हमें बुरा कहा हर हिंदू बाई कहता है गुरु तेग बहादर हिंद की चादर हम सब की शान हमारी आन वह गुरुजी का खाल्चा वह गुरुजी की फटे आप रोजी एक ही लट लगा है हिंदू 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 का बात है आरेसर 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 एकी खौफ पंजाम में डाला आरेसर अरे आरेसर से हमारी क्या लड़ाई वैया इन्से पूछे आरेसर से क्या लड़ाई आरेसर पूरी दुनिया में चाहिए आरेसर पूरे हिंदोस्तान में चाहिए आरेसर तो बॉर्डर जो है ना जब बीक एक प्रस्वराश्ट के लिए मैं काम करूँ जो मैंने अनुभव किया है आपको वास एक ही आता है आरस हिंदू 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 बीजेपी बड़ यही रह गया आपका कोई बताई कोई बताई कोई इस चीज पर बोलता है क्या मैं कितनी देर केला बोलूँगा आज नी तो क मोदी जी के साथ हुआ है जो देख रहा हूं मैं जो तमाश भी नहीं हो लिए अगर नरिंदर मोदी जी के काफले में जो कुछ हुआ उनका पुलिटिकल मडर करने की साधिस हुई अब इसके पीछे कौन-कौन किसके साथ अतैच पाकिस्तान का आदमी मेरी सारी मेरे दिमाग में आ गई वाद और एक वारी किसी ने नेता ने कहा अरे यार यह तो बड़ा बुड़ा पर हां बर्लाम जाखड बर्लाम जाखड का बेटा स्पीकर रहे सुनील जाखड ने कहा यह गलत हुआ पर्जाब का एक लाखते थे कि नरंदर मोदी जी दूनिया से चले जाएं और हम सदा पंजाब में राज करने पुरे पंजाब में पूरे हंदोस्तान वे आगया लग जाये इतनी सोच आपकी तरह फेंसिटी मिनिस्ट्रों होते थे और परकाप सिंघ बादली मिनिस्ट्र थे घ्यानि जैल स सिंग चीम मिनस्टर से हर चीज को दिमाग से सोच करके फिर आगे करते थी अरे हम आगे बैठ के चेर कुछींगों पर कुछ भी बोल डाला और बात का प्रतकड बना रहे और यह ड्रामा कर रहे और यह नाटक कर रहे और इनको खत्रा नी अरे आप कौन कहने वाले को खत्रा अगर आज किसी को सबस्यादा खत्रा आया तो नरंदर मोदी को खत्रा और याद रखना जो नरिंदर भूदी जी कहके हैं न माप पंजाब के निताओं को कह दिना जाता हूँ अभी तो पावर में बड़ी बढ़के ठाठा मारते जा रहे है ना एरपोर्ट पर जो कह गए आपकी बेरबानी में बच के आ गया है उनकी बात का मतलब समझ लेना कुर्षियां सता हमेशा नहीं रहती यह जो अधिकारी है ना बड़े-बड़े अधिकारी जो है यह गुलाम होते हैं हमारे पॉलिटीशनों के अच्छी कुर्षियां पाने के लिए वो बचारों को केला छोड़ दिया जाता है और हम निकल जाते पर इस रेंज के अंदर जो शुरक्षा में कुताही हुई है ना गल्थ फैम्वी में मत रहना बड़े से बड़े वकील भी खड़े कर लेना शुरक्षा को मारा था उस औरत को तुमने मेरे पिता को मारा था ऐसे होता क्या ऐसे होता है और मेरे केस में जो अतंकवादियों ने मेरे पर हमला किया यह कैजरीवान ने छोड़ दिया फांसी जे बचा दिया यह पंजाब की कॉंग्रेस ने बचा दिया उस वक्त फोनिया गादी ने अतंकवादी खतरनाक अतंकवादी दिलावर सिंग उसको अभी डिमांड हो रही है पंजाब से सारी पार्टियों से छोड़ दिया जाए अरे सबको छोड़ते रहोगे तरंगे जंडे का अपमान करने वाले को दो दो लाख रुपय की रासी दोगे आप लाल किला में लेगे तर्वानीों की तरह हाथ काते यह करोंगे अफ छाना की तक गरोंगे सारा नहीं करोंगे कुछ बाते इस वक्त कॉलर की भी हम लेना चाहेंगे हाला कि समय कम है लेकिन कुछ कॉलर की बाते लेते कुछ यहाँ पर सोशल मीडिया पर भी बड़ी मात्रा में लोग कह रहें यूएस से दर्शक है जो की फेस्बुक कह रहें सोनाक्षी कह रहें बिट्टा जी आपके के कॉलर के पाथ चलते हैं अगर कोई कॉलर है तो अब प्रतिक्राव लेते हैं क्योंकि आज हमने बिट्टा जी के लिए यह समय रखा था जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों की प्रतिक्रा लिए जा सके इस पूरे प्रकरंद में बाकी राजने dollars दल चूप वह नहीं बोड़ रहें कि बाकी राजनितिक डल जो है समाजवादी पार्टी मयावती को छोड़ करके शिव्चाना ने अच्छा बोला संजेराउत ने पहली बार अकल का काम किया अच्छा काम काम किया यह गलत का आपकी उडिशा के चीम मिनिस्टर ने अच्छा क जो राजनितिक पार्टी खाश तरों पे हैं वो सारे तमाजबीनी की उपर मोधी जी की शुरुक्षा के उपर कह रहें कि यह सब ड्रामा है और मैं फिर कहूं इनकी वीडियो और चारी लिख रहें इस चैनल को जो मोधी के विरूदी आपकी वीडियो त्यारै अगर कोई घटना होगी आप चुरक्षा के ऊपर बोर करके पाकिस्तान को हवा दे रहे हैं आप शुरक्षा के ओपर बोर कर कर रहे हैं याद रखना जे तहास में लिखा जाएगा जो इतना हाथा होने के बाद यो शुराखना के ओपर बड़े-बड़े अधादी है सबको बोलने की मुझे भी अधादी है बोलने की और मुझे अधादी बोलने की या रास्त के लिए प्रत्वरास्त बिल्कुल बिल्कुल बिटा जी कॉलर फ़िशर हमारे साथ लाइन पे है, कॉलर की बात आपसे कर Whenever जाहिन equals क्या चाहते हैं कि पूरे देश बारे पहले सिक्ष को बिचार करना चाहिए बिलकुल आभी वैसे बिटा जी ने अपील भी की है जो देश बर में बाकी जगा पर रहने वाली सीख भाई है वो इस समय खूल कर सामने आए जिससे की जो खलिस्तानी हैं उनके एक कड़ा संदेश दिया जा सके ब भाई का था और हम वहाँ पर रुखे थे उसने कहा कि हमको पंजाब में जितना प्रेम मिलता उससे ज्यादा प्रेम महराष्ट में मिलता है लेकिन अगर ऐसी हरकते दिल्ली में पंजाब में होगी तो उसका क्या होगा बिटा जी देखो दर्शन जी आज सब्चे ज़्यादा अगर पंजाबी हिंदू भुजा सिक्खो अगर खुशाल है तो पंजाब से बार खुशाल है कपड़े की लोहे का वपार है और खुश है और वह कहता है कि मुझे नहीं लगता है मैं पंजाब से मुझे लगता है कि यहां आके मैं जाता मराज्ट्रे में मराधी हूं जा मैं हिंदु स्थानी फक्र से वह कहता है जिनका इन चीजों से कोई तलिख नी हाँ एक चीज मैं आपको कहूंगा कि कहने से कुछणी होगा जब जब ऐसा कर्व हो जब छबी जन्वरी जैसे दिन के अंदर तरंगे जंडे का पौन हो जब हिंदोस्तान के परदान मंतरी जी नरिंदर मुदी जी का पंजाब में खत्र तक मेरी तरह मेरे वो सरदार भाई नहीं निकलेंगे घर में दीरे दीरे बोल के कुछ होने वाला नहीं है अब यह कॉलर ने क्या कहा हमारे सिख समाज के लोगों को आपने भी जवाब दिया कि खुल के आना चाहिए आप बोले कोई और बोले वो मैंना नहीं रखता है बिल मैं तरह मेरे सामने मेरे हिंदू बाईयों का कत्रयाम कर दो मेरे हिंदू बाईयों के बेहनों के सुहाग उजार दो मेरे हिंदू बाईयों के बच्चों को यतीम कर दो मेरे गुरू माहराज गुरू गुबिन सिंग माहराज कलगी तर माहराज गुरू तेग बहादर हिंद की चादर मैं उनके असूलों पे चलता हुआ मानता की रक्षा के लिए पहली गोली अगर उन पे चलेगी मेरा सीना पार करके जाएगी और पार की मैंने अपने हिंदू बाईयों के लिए अपनी जीवन को दिया और मुझे फक्राइस चीज का मैंने को हसान नहीं किया हिंदू सिक्णौ मास का रिष्टा आज शिक्षों की बेटियां हमारे गर में हमारी बेटियां हिंदू के गर में हिंदू सिक्षों की बेटियां हमारा रिष्टा आएक है यह चंद मनमाश यह चंद ठेकेदार धरम के यह चंद लीडर अपनी वोट की खातर सता की खातर कुर्शी क कि खाकर पहले पंजाब बरबाद किया पूरे देश में सिख समाज के लोगों का टैस्ट डर्वा के इनों ने गलत काम किये आज फिर वही रास्ते पर चल रहे अपनी सोट को सीधा रखिए आप क्यों हिंदू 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 का नाम लेके बार-बार गंडी बकवास करते मे किया आप एक ही बात कहते हमारे मुंडे मार दिये मुंडे का अतंकवादी जिन्हों ने च्छती हजार बेगुनाहों का कट्लयाम दिया मैं किसी घर में चला गया दिल्ली के बाहर मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा सरदार साफ थे को मेरी दोस्त उन्होंने कहा लंच पे मैं मैं अधर चाह का नई चैता पे गया मुझे एक सवाल किया परिवार के साथ मुंडे बड़े मार देए हां अतंकवादियों को मुंडे मुंडेünden बड़े मार दिय प्रतलच दिका है एक अ का मारत इस बोफे की तकलीफ हुई यह को मारा गया कोई नाम नहीं लिए देखां वद्गाविंग थे कौई मेरे ऐसें हैं मेरे से दूर चले गये क्यों कि पेच्टिस साल पुराने दोस्त मैंने छोड़ दिये क्यों क्योंकि जब मैंने कहा रहे देखो कौम का अपमान हुआ कोई बाद नहीं फिर क्या हुआ कि इसरी लराया है मैं अपने पीए को बुला नाम कारता जा जिसको मेरे तरंगे हिंदू मुस्लिम सिक्षाई के खून से तरंगे जंडे स यह स्व्यक्ति को मेरी भार्त महा से प्यार नहीं जिसको प्यार है सिरफ अपने दारे तक नौने गुरू गुरू का घ्यान है गुरू ने मानता की रक्षा के लिए हम क्यों वानिय दी धि नदेड साफ आप जानते हैं आपके पाथ नदेर साफ गुरु गुबिन सिंग मह चाहराज एक सजजासी चंग पट साव में जर्म हुआ और आशिस्तान बच्क योग में चनवाते चनवाते और हुग जेव लड़े लड़े आखर में चलेगे नदीर साव नदीर साव मटना साथ पंजाब और आज हम कहते हम पंजाब कश्मीरियों की तरच हम पंजाबी और पंजाब हमारे गुरूओं का हिंदोस्तान मेरा हिंदोस्तान आप का हिंदोस्तान आप क्यों नहीं कहते हैं आप तो एक ही कहते हम तो पंजाब की हम तो सरदार मुझे हिंदो Eusty का का गाता की तिर्टारी आए सिividad का मतलब ही होता कि भारत मार की पीड़े पर चुछामारना की तो हिंदोSt hatte का गाण मेरे शिक्वाई मेरी तुरा है PSVI które क्वेफी कॉमक्त्ताइक मुझे φकश ए इस चीज का मुझे हिंदो Count ka को एक एगा मेरी माँ मेरी भारत मां जिसके लिए मेरे गुरू तेग बहादर हिंद की चादर ने अपने सीज को वार दिया था इस मातर भूमी के लिए और कश्मीरी पड़्दों की रक्षा के लिए और गुरु गुबिन सिंग महराज ने अपने बच्चे छोटे-छोटे- आफ थान के पिर्वादिये थे उसकों आप मारते हैं आप गुरु मारत के अफ़ूलों पे नहीं चलते लोगों को जवाब देना बाकी सभी का काम है